अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं इमरान और welcome to my channel Excel and SQL for mugs. जी आज हम तीन फंक्शंस को कवर करेंगे, Convert, रिपीट और ट्रेस प्रेसिडेंट। ठीक है, तो जी वन बाय वन एग्जांपल्स के साथ चलते हैं। Convert बेसिकली यूज़ होता है किसी भी यूनिट को किसी दूसरे यूनिट में Convert करने के लिए। ठीक है, तो इसका टेक्स्ट यही होता है कि Convert लिखेंगे, नंबर डिफाइन करेंगे, उसके बाद जिस यूनिट से Convert करना है जिस यूनिट में Convert करना है। तो ये मैंने कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे ले ली हैं। वेब पे आपको इसकी पूरी लिस्ट मिलेगी और यहाँ पर भी आपको जब फार्मूला यूज़ करेंगे तो वहाँ पर भी आपको इसके यूनिट्स नज़र आएंगे। स्टार्ट करते हैं जी, इज़ इक्वल टू Convert लिखते हैं और नंबर देते हैं। ठीक है, ये नंबर सेल रेफरेंस दे दिया है, कॉमा किया। ये देखें यहाँ पर हैं, अगर आपको वेब पे नहीं मिल रहे तो यहाँ से आप ढूंढ सकते हैं, लेकिन खैर मैंने यहीं पे डिफ़ाइन किए हुए हैं। फ़ारेनहाइट से कॉमा टू यूनिट पे, टू यूनिट मेरा ये है, ये करेंगे और ये जी आ गया। इसे हम ड्रैग कर देंगे नीचे तक तो ये अपने रिप्रेजेंटेटिव जो भी हमने फ्रॉम से टू यूनिट में Convert किया उसकी यहाँ पे रिज़ल्ट आ जाएगा। ठीक है, मज़ीद आप इसको एक्सप्लोर करें, इस पर तजुर्बात करें। इसका सिंटैक्स यही है, यहाँ पर आप जब Convert लिखेंगे वहाँ पर आपको आ, उसके यूनिट्स वगैरह लिखे हुए आ जाएंगे। अच्छा जी, दूसरा यूज़फुल फीचर है रिपीट। अच्छा, रिपीट क्या करता है कि रिपीट अगर हमने कोई चीज़ पर्टिकुलरली रिपीट करनी है कि मिसाल के तौर पे, हाँ जी, अब हम रिपीट को देखते हैं। रिपीट क्या कर रहा है बेसिकली कि आ, ये अगर आपने किसी को रेटिंग देनी है तो बजाय इसके किसी ग्राफ वगैरह को यहाँ पे लगाएं, शॉर्टकट है हमारे पास रिपीट का फंक्शन किसी भी एक टेक्स्ट को बार बार रिपीट करने के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो इधर हम लगा लेते हैं R E P T repeat. ठीक है, टेक्स्ट देना है इसको। टेक्स्ट में हमने क्या देना है, टेक्स्ट में हम देना है स्टार। तो शॉर्टकट की है विंडो की और सेमी कॉलन प्रेस करेंगे, ये आपके पास आइकन्स खुल जाएंगे। यहाँ पर आपने स्टार को सिलेक्ट कर लिया। अच्छा, मज़े की बात कि स्टार को सिलेक्ट करने से पहले और आखिर में आपने इधर कोटेशन मार्क्स देने हैं। ठीक है, क्योंकि ये टेक्स्ट के तौर पे लेगा, कॉमा लगाएंगे और नंबर ऑफ़ टाइम्स जो ये रिपीट करना है किसी चीज़ को, ये देखें। ठीक है, अगर हम इसी को नीचे लेके जाएंगे तो ये स्टार रेटिंग इसको मिल गई जितने हिसाब से। ठीक है, अब हम तीसरी चीज़ यूज़ करते हैं ट्रेस। ट्रेस प्रेसिडेंट किस लिए यूज़ होता है? अगर आपने किसी फार्मूला का, सेल का रेफरेंस देखना हो कि किस किस के साथ मिलके ये आ, यहाँ पर फार्मूला लगा है तो आपको वो सेल रेफरेंस दे देगा। जैसे कि मैंने यहाँ देखा है, यहाँ पे हमने सम किया है इन चार सेल्स का एग्जांपल के तौर पे, ठीक है। मैंने इस सेल को सिलेक्ट किया और उसके बाद ऑल्ट एम और प्लस पी दबाऊंगा तो शॉर्टकट की है ये, आपको देखें ये इसने यहाँ पे बता दिया कि इस सेल का किस किस से रेफरेंस है। अच्छा, इसको मज़ीद अगर रिमूव करना हो तो इसी डाटा में अगर आप जाएंगे, एक मिनट, इसी में आप जाएंगे, डाटा में जाने के बाद, सॉरी फार्मूला में जाने के बाद ये यहाँ से भी लगा सकते हैं और रिमूव एरोज़ भी यहाँ से आ सकते हैं, ठीक है। तो ये जी आज के आ, तीन formulas थे, फंक्शंस थे, आ, बहुत यूज़फुल हो सकते हैं अगर आप इसको अपनी डेली लाइफ में यूज़ करें, और ना भी कर रहे हों तो लेकिन नॉलेज होना लाजमी है इन चीज़ों की। Thank you very much, thank you.